इस वीडियो में दिखाई जाने वाले सभी पाक्र काल्पनिक हैं, इसका किसी भी जाती धर्म या किसी भी सम्मूफ से सम्मधित कोई भी रिलिजनेशेट नहीं है, अगर यह किसी से सम्मधित पाया जाता है तो अब अस एक संयोग मात्र होगा, यह वीडियो एडूकेशन पर अपस के लिए बनाया जा रहा है, इसे दिल पर ना लें और नहीं इसे किसी के साथ, आप किसी भी प्रकार का गलत वेवार करें, धन्यवाद झाल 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 नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म हैं और यह फिल्म बेहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में, तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आ तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजिएगा तो दोस्तों कटपुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठ रतनान सन्थ यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाये जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई हुआ है हैं तो दोस्तों काफी जदा महत्पूर्ण और मोच सावित इसे पिल्म को काफी जदा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है ह्ए valley गया आज और आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईये ख in ने राय भी ज़रूर हमारे ले दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते है हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कं पारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों मे दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के इम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बह पहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर किजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानि प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगुन महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे। इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है। बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है। एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है। तो दोस्तों ये फिल्म काफी जादा महत्पूल और हिट सावित हुई है। इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था, इसने कितनी कमाई की थी, बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे, और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पेस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार की सबसे बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्री एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्त पूर्ण fim है इस फिल्म को लिखिट और मिदेशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्त भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता के कहानित उसार्त और मिल्वेदि ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्स रत्नानशन ये अधारिच पिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ पहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर किजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक राद तिलल फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिण किरदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिण एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉकपस् लेखिएगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कटपुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहत वासु भंगना में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता क मुक्त भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानित उसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल इत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लीड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फ कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारती हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तास चूर सिंग और सरगुन महता के साथ मुक्य भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखायी गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भं किरतारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिण एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूरुण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और 2014 में तमिल फिल्म रस्तासने की मैड्या इसमें रकूल एος रकूल प्रिच सिंह है और जोसिका ऐा देगste这 सींग सब्गत के साथ नक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन 70 के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो हैं वह काफी काम आ सके तो दोस्तों इससी वीडियो में नमसकार दोस्तों आप सभी का स्वागद करते हैं हमारे यूटीूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पूझपश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और आसु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्वभूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्द कहानित उसार्त रिवेदी नहीं किया है कहानि इसका राम कुमार की है और रत्नान संन यह अधारिष फिल्म है कि बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाई गई है एकशे कुमार इस में एज़न शेटि के रूप में है और दिवय वक्सी के रूप में भी खुक्ट हुआ है उपलू मैं यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्व्रून है और हिट सावित हुई है साथ इस फिल्म को ahead उक ज़्लाइब को किस बारे में क्या सूचते जरूर बताइएगा और आप्सने राएद भी जरूर हमारे साथ सेयर किजेगा ताकि हम आम के राए जो है वह काफि ज़्ल्ड है हमारे दी औरइस सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाथे हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ शेयर किजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आसके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में ह यह कमाई करके ब्लोग पच्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहतरिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहतरिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्वभूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका न उसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने क के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म ह और यह फिल्म बहत्रिण करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिण एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेर दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके blockbuster सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ कहानी उसार्त्रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन यह अधारिश फिल्म है कम बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जायेगा आपको एसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ शेयर कीज़ेगा ताकि आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट वागपेश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और कर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारत्य हिंदी भासा की मनुबईग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लि जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्वभूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफ कि दिविवक्षी के रूप में भी काफी एचा रख्टर हुआ है कि शुल है कि दोस्तों यह film काफी जादा महत्पून और हिर्ट सावित हुई है इसे के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा दा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्याधा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताहिएगा और आप अपने राई भी जरूर हमारे साथ शेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वह वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिण करदारों में दिकाई जाने वाली एक बहत्रिण एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्टासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेर, दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्ति के रूप में भी यच्छा रखक्टर हुआ है तो दोस्तों ये फिल्म काफी जजादा महत्पूल और हिट साबित होई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राई भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राई जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटेटेंडमेंट क दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के सा दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानित उसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधार्ज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में डिखाया जाएगा आपको 72 अक्टर के साथ 72 चीजहों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे आप काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजह में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में हैं और दिवय वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्वित दोहजार बाइस की भारत्य हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्ट रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुस बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं अपने राई को ज़रूर बताईएगा लोगों के साथ सेर किजएगा ताकि आपके राई जो है वो काफी कामा सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे youtube चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिण फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिण सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आ वासु भंगनानी, जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारे निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्वभूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है पठकता की कहानी तो उसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चे हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महतपूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमा अपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबईग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्तरिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इस इसका राम कुमार की है और रत्नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आ तरीके से कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रण सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्टिर्यूव जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुक द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म ह और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राई भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राई जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय कोश जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आसके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस किलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ चाहनि उसार्त रिवेदी ने किया है कहानि इसका राम कुमार की है और रत्नानसन यह अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज ञाइके कमाई करके भ्लॉक पेस्टर सावित होई थी और अक्षे कुमार कि सबसे वहत्रण फिल्म में एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रण सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिस फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस में दिखाया जाएगा आपको बहत्रण एक्टर के साथ बहत्रण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रण कामकारों को करने के लिए संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखायी गई है एक्षे इसमें एसा आज अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म Kाफी ज़्यादा महत्पूर्ण or hit सावित हूए है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी कीया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्शे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाह दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब् दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कटपुतरी रंजीत एम तिवारीधु वारा निर्देसित और पूजा एंटरेंडमेंट के तहथ वासु भंगनानी जे की भंगनानी और जेकिबनानी और दीपिक, देपसी झाथ, देश्मूब दौ़ारे में, 2022 क भारतिय हिंदी भासा की मनुबई गानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की क खहनित उसारत्र रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन यह अधार्च फिल्म है कि बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिन चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप म फ्लमजर होई है और हिट है इसीके साथ इस फिल्म को काफी ज्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चें जде करें तो आप अपने राई भी जरूशता ह्चीर केंजेगा ताकि हम हापके राई जो हैं वह काफी ज्य काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लीड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्छे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट-पुतरी रंजीत M. तिवारी दवारा वैग्यानिक प्राध्तिलर फिल्म है और यह फिल्मवेहत्रिन किरदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन attack परान्स एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसक पृतिता रामकुमार की है और रतरण नानसन यह अधारिश फिल्म है और बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर किजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तो कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इस पे कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल् हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देश दिखाई दाने वाली महत्पूर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे खुमार दिखे इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन यह अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर ब इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अरदन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आ अरीके से कमाई करके ब्लोगपश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बातें बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्यू पुजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारे निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्र सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है प है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीज़ों को दिखाया जाएगा और आप इससे जब देखोऊए तो बहत्रिण कामकारों हो करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्वित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबईग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्सी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहत वासु पहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर और सर्गून महता के साथ मुक्वभूमिका में अक्से कुमार दिखेंगे। इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तो उसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसं यह अधारिस फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाए जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 73 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक्पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फि इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ अंरी तुट रिवेदी निकिया है कहानी इसका राम-कुमार की है और रत्नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाये जाएगा और आप इसे जब तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्वित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इससे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें एसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आ आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट्पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगन और तीपी का देश्मूक द्वारा निर्मित 2022 की मन्यूबै ग्यानिक प्रात तिलर फिल्म है और यह फिल्म 22 के साथ दिखाए जाने वाली महत पूर्ण फिल्मपे इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्चे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रि चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अरदन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस् जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंग करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरग पीखुमीका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको रैटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थृवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिश फिल्म है काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राइवी जरूर हमारे साथ सेर कीज़ेगा हमारे हम आपके राइवी हम वह काफी जुह खालना हिए हमारे लिए दिया हुख क Cinnamon foreign僕 को एलके हुख का फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राइवी को जरूर वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस के लेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कु कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का इस मुद्वारा निर्मित 2022 की भारती हिंदी भासा की मनुबै ग्यानिक प्रात दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरून फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अरजन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो ताकि आपके राय जो है वह काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में